जीवन की चुनौतियों का सामना, मनोविज्ञान नोट्स अध्याय 3 हिंदी में। स्टूडेंट्स, आप सबका एक बार दोबारा से हमारे चैनल तनिष्क क्रैश कोर्स में स्वागत है। आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे पहले रहा करती थी ठीक उसी तरह से। ठीक है, हमने चैप्टर नंबर 3 Class 12 की psychology के चैप्टर नंबर 3 को हमने ये फर्स्ट वीडियो आप सबके लिए सीरीज की लेके आया हूँ। ठीक है, आपके उद्देश्य आपका हो सकता है यूट्यूब में सर्च करना हो कि मनोविज्ञान अध्याय 3 नोट्स हिंदी में या psychology notes in Hindi chapter 3 या class 12 psychology based on NCERT, तो कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है, because आप बिल्कुल राइट प्लेस पे हैं, राइट जगह पे हैं। ठीक है, और मैं आप सबको बता दूं कि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट कितनी तरह से हो सकती है और किन किन लोगों को हो सकती है। ठीक है, सो अगर आप Class 12 के स्टूडेंट्स हैं, Class 12 के psychology के स्टूडेंट्स हैं, तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, या bed के स्टूडेंट्स हैं, टैट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, फिर चाहे अलग अलग स्टेट्स के स्टूडेंट्स हो सकते हैं, यूपी टैट के, bihar tet या MP TET, Haryana TET, UK TET, that's mean to say कि अलग अलग स्टेट्स के लिए अगर आप bed के टैट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या, या आप upsc के एस्पिरेंट है, upsc के स्टूडेंट्स हैं, सो यह वीडियो डेफिनेटली आप सबके लिए हेल्पफुल होने वाली है। स्टूडेंट्स, जीवन की चुनौतियों का सामना, जो कि मनोविज्ञान एक आपका आ, क्या कहते हैं चैप्टर है आ, मनोविज्ञान की बुक में। ठीक है, chapter number 3 basically NCERT based अगर हम देखें तो एनसीईआरटी की बुक में एक ऐसा चैप्टर है, मैं आपको बताऊं, अगर आप गलती से हो सकता है आपका कोई भी उद्देश्य न हो, फिर भी आप जीवन की चुनौतियों के बारे में अगर आप समझना चाहते हैं और उसको एक मन, उसका एक मनोवैज्ञानिक व्यू अगर आप देखना चाहते हैं, तो उस हिसाब से भी अगर मैं आपसे बात करूं तब भी आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। एज ए कॉमन पीपल, है ना, अगर आप एक लर्नर है उस केस के लिए भी ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं, देखते हैं स्टूडेंट्स आज की वीडियो का एजेंडा क्या है। सो एजेंडा that's mean यहाँ पर कार्यसूची, तो हमें आज क्या-क्या टारगेट करना है वो भी देखेंगे और एजेंडा क्या है वो भी देखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, फर्स्ट हम राज के एग्जाम की कहानी के बारे में बात करेंगे, उसके बाद सामान्य लोगों की विपरीत परिस्थितियों में स्थिति कैसे हो जाती है, राइट, हम इसको जानने का प्रयास करेंगे। दबाव क्या होता है हम उसको जानेंगे, और लास्ट पॉइंट आपका रहेगा ईयू स्ट्रेस, और ईयू स्ट्रेस क्या होता है हम इसको समझेंगे। ठीक है, हिंदी में भी इसे ईयू स्ट्रेस ही कहेंगे बेसिकली, तो इसकी वजह से मैंने इसको इसी तरह से लिखा है। सो गोल्स हमारा बेसिकली क्या है, उद्देश्य हमारा क्या है इस आज की वीडियो का। गोल हमारा ये है स्टूडेंट्स, उद्देश्य हमारा ये है इस वीडियो को लेकर कि आप कैसा महसूस करते हैं दबाव से पहले हम इस चीज को समझ पाएंगे। ठीक है, ओके। नेक्स्ट हमारा गोल है इलेवेंथ एंड फर्स्ट बल्लेबाजों में, मतलब 11वें नंबर पे और पहले नंबर पे जो बल्लेबाज होते हैं उनके बीच जो मतलब एक स्ट्रेस होता है, जो दबाव होता है, उनके बीच में क्या अंतर होता है। ठीक है, क्या उनके बीच, क्या उनके अंदर दबाव की भावना होती है, उनके अंदर भी एक मतलब स्ट्रेस आता है। ठीक है, तो वो उनमें क्या फर्क है, क्या अंतर है, और हम समझेंगे दबाव क्या है, इस चीज को हम समझ पाएंगे।
दबाव के लाभ भी हम जानेंगे स्टूडेंट्स, और प्रत्येक दबाव विनाशकारी नहीं होता, हम इस चीज को भी बखूबी समझेंगे। ठीक है, सो ई स्ट्रेस के बारे में मैंने यहाँ लिख रखा है a health stimulating kind and level of stress. So of course ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका है, मैं इसको भी समझाऊंगा आपको जैसे इसकी जरूरत पड़ेगी। उससे पहले मैं आप सबसे एक बेसिक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, आप कैसा महसूस करते हैं अपनी परीक्षा के दिन या परीक्षा के एक दिन पहले? ये आप सबके लिए मेरा क्वेश्चन है। सो, आप जो है यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं। और स्टूडेंट्स, मेरा जो वीडियो बनाने का मेन पर्पस होता है, मेरा मेरा मेन पर्पस ये है कि आप सबको एक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करूं, एक क्वालिटी लर्निंग प्रोवाइड करूं, जो मेरा मेन गोल है। ठीक है, तो थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन बनता है, थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट बनता है। अगर आप थोड़ा सा इन्वॉल्व होते हैं हमारी क्लासेस में, थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करते हैं इन टर्म्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग, और कुछ मैं आपसे नहीं मांग रहा हूं, इन टर्म्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। सो मैं आप सबसे क्वेश्चन कर रहा हूं, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग का मुझे कमेंट बॉक्स में मिलना चाहिए कि अपने परीक्षा के दिन, चाहे परीक्षा किसी भी प्रकार की हो या इंटरव्यू ही क्यों ना हो, वो भी एक तरह की परीक्षा ही होती है, परीक्षा के दिन या परीक्षा के एक दिन पहले आपका मूड कैसा होता है? क्या आप ऑन मूड में रहते हैं या ऑफ मूड में रहते हैं? ठीक है, आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देना है। तो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पर। यस, सो जैसा कि मैंने आपको बताया था अपने वीडियो वीडियो की एजेंडा में आज की, उसमें राज के एग्जाम की कहानी हमें जाननी थी। राज एक विद्यार्थी है, एक स्टूडेंट्स है, उसके एग्जाम की कुछ कहानी है जिसको हम समझेंगे और इस कहानी को हम अपने एग्जाम की कहानी से रिलेट करने की कोशिश करेंगे और उससे कुछ हम जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो मैं आप सबके लिए इसे रीड करता हूं। राज अपनी अंतिम परीक्षा जो कल सवेरे होने वाली है के लिए अध्ययन कर रहा है। मतलब राज एक विद्यार्थी है, उसका कल एग्जाम होना है और उसके लिए वो पूरी प्रिपरेशन कर रहा है। उसने रात में एक बजे तक पढ़ाई की और फिर वह अपने ध्यान को एकाग्र करने में असमर्थ होने लगा। ठीक है, तो उसने प्रातः छह बजे का अलार्म लगा लगाया और सोने का प्रयास करने लगा। ठीक है, तो जरा इसे आप अपने जीवन से जरा रिलेट करने की कोशिश करो कि आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि कल आपका एग्जाम होने वाला है और आज आपने देर रात तक पढ़ाई की है, फिर अगर आपका हो सकता है सिलेबस कुछ रह गया हो, अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे psychology का पेपर है, मेरा जो है मनोविज्ञान का पेपर है और जो है कुछ चीज़ें रह गई है, या किसी भी एग्जाम का आपका पेपर अगर है तो आपने सुबह मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में आपने अलार्म सेट कर लिया हो। ठीक है, थोड़ा अपने आप से रिलेट करोगे तो इस कहानी को ज्यादा अच्छे से आप समझ पाएंगे। ठीक है, फिर आगे कह रहे हैं कि चूंकि वह बेहद तनावग्रस्त है, कौन? राज, अतः वह बिस्तर पर करवटें बदल बदलता रहा। ठीक है, अब यहां पर एक तनावग्रस्त आप सबके लिए शब्द आया है, तनावग्रस्त। तनावग्रस्त राज क्यों होगा? ठीक है, तनावग्रस्त राज के होने के कई सारे कारण हो सकते हैं, इसे आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। हो सकता है राज ने अपने एग्जाम की जो तैयारी है अच्छे से पहले न की हो, समय को खराब किया हो, या जो है उसके कुछ सिलेबस रह गए हो, या जिस पर्टिकुलर पेपर को देने जा रहा है वो पेपर उसको या वो सिलेबस उसको या जो वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट उसे पसंद ना हो, उसके तनाव में आने का कुछ ना कुछ तो कारण होगा ना। तो उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार ये कारण बनता है जिस प्रकार आप महसूस करते हैं किसी भी एग्जाम को लेकर के, ठीक है। उसके सामने या उसके मन में इस प्रकार के विचार कौंधते हैं कि वह अपनी पसंद के विषय में उतने अंक पाने में असमर्थ हो गया है जितने कि उसे उस विषय में या उस विषय को आगे चुनने के लिए आवश्यक है। तो यहाँ पर फिर देखिए अपने उसके माइंड में क्या चल रही होती है, कंफ्यूजन चल रही होती है कि अब शायद उसे अपने पसंदीदा विषय में उतने अंक नहीं मिल पाएंगे या असमर्थ हो जाएगा या असमर्थ हो रहा है जितने उसको आगे जाने के लिए चाहिए। वह अपने आप को मित्रों के साथ मौज मस्ती करने और परीक्षा के लिए पूरी तैयारी न करने के लिए दोषी ठहराता है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखो यहां पर ये जो दोषी ठहराना है एक और तनाव का कारण बनता है, क्योंकि एग्जाम के एक दिन पहले हम अगर अपना फोकस अपने उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे, उस विषय पे आ, अगर न दे करके, अपने सिलेबस पर न दे करके अगर हम कोसने लगे अपने आप को, तो शायद ये तनाव हमारा क्या करेगा, बढ़ाएगा। लेकिन लेकिन हम तो इसी चीज को समझने वाले हैं इस पूरे वीडियो के अंडर में, हम यही चीज समझेंगे। आज की ये फर्स्ट वीडियो है, इसके अंदर हम लोग यही समझने की कोशिश करेंगे कि हमें जब स्ट्रेस होता है, स्ट्रेस का मतलब दबाव जब होता है, उस स्थिति में स्टूडेंट्स हमें किस तरह से बैलेंस करना चाहिए। मैं समझ रहा हूं या आप भी समझ रहे होंगे कि आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ होगा कि कई बार ऐसा हमें लगने लगता है कि हमने अपने समय को बेकार बिताया है, या जो है पढ़ने के टाइम हमने पढ़ा नहीं, या रिवीजन करने के टाइम रिवीजन किया नहीं, तो हम अपने आप को कोसने लगते हैं। ठीक है, तो उससे हमारा क्या होता है, तनाव और बढ़ता है और बॉडी में रिएक्शंस होना शुरू करते हैं जो कि स्ट्रेस क्रिएट और ज्यादा करते हैं। ठीक है, मतलब दबाव क्रिएट करते हैं। प्रातःकाल वह भारी सिर लिए उठता है और सुबह जब होती है तो वो भारी सिर के साथ उठता है, नाश्ता भी नहीं कर पाता। ठीक है, अब सोचो एग्जाम है राज का और वो नाश्ता भी नहीं कर पाता और किसी तरह परीक्षा के समय तक स्कूल पहुंचता है। चलो स्कूल तो पहुंच जाता है राज, अब आगे क्या होता है देखते हैं। वह प्रश्न पत्र को खोलता है तो उसका हृदय जोर से धड़क रहा होता है, जिसे पाउंडिंग हार्ट्स कहते हैं, मतलब दिल की धड़कन बढ़ जाती है जब हम पेपर जैसे राज को मिलता है। आपके साथ भी पहला पेपर जब आपको मिलता होगा एग्जाम के, खासकर बोर्ड एग्जाम में जब आप लोग जाते होंगे, ठीक है, तो दिल की धड़कनें थोड़ी सी, हार्ट बीट थोड़ा सा चेंज तो होता है, यार पता नहीं पेपर कैसा है। अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी रहती है उस केस में भी थोड़ा सा आपको एक बार हल्का सा जर्क तो लगता है, ठीक है। तो लेकिन राज के साथ तो कुछ घटना अलग तरह से घट रही है। कह रहा, कह रहे हैं हाथ पसीने से गीले होते हैं, उसे लगता है कि उसका मन पूर्णतया खाली हो गया है। मन का मतलब उसका दिमाग पूरी तरह से क्या हो चुका है, खाली हो चुका है, सब कुछ ब्लैंक हो चुका है। उसने जो कुछ पढ़ा था एक बजे तक और उसके बाद जो सुबह उठ के उसने जो रिवीजन करने का प्रयास किया उसका सब कुछ ब्लैंक हो गया। तो ये स्थिति हमें क्या समझाती है, ये कहानी हमें राज की क्या बताती है? ये राज की हमें कहानी बहुत कुछ सिखाती है स्टूडेंट्स, ठीक है, बहुत कुछ सिखाती है और हमें बताती है कि हमें तनाव से किस तरह से हैंडल करना चाहिए। वो चीज़ तो है ही है, तनाव तो देखो जीवन में आएगा ही, उसे किस तरह से निपटना चाहिए वो भी हमें समझाएगी अभी आने वाले कुछ स्लाइड्स के अंदर। और जो है हमारी जो पिछली गलतियां हैं उसको किस तरह से हमें समझना चाहिए समय से पहले, उसको किस तरह से समय से पहले उसको संभालने की हमें कोशिश करनी चाहिए। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट अपना आता है। अब हम आगे के कुछ पॉइंट्स को लेंगे और आपको थोड़ा सा सेम राज की कहानी को और ज्यादा एलोबरेट करेंगे और एक्सपैंड करेंगे और जीवन की चुनौतियों को इस चैप्टर नंबर थर्ड जो कि मनोविज्ञान का है उसको और ज्यादा एलोबरेटिव फॉर्म में एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करेंगे। पॉइंट है आपका सामान्य लोगों की विपरीत परिस्थितियों में स्थिति, ठीक है। सामान्य लोग मतलब हम सब सामान्य लोग ही हैं, हम कोई विशेष लोग तो है नहीं, लेकिन हाँ विशेषता हमारे अंदर आ सकती है अगर हम अथक प्रयास करेंगे और प्रयास दर प्रयास करते रहेंगे तो हम भी विशेष बन सकते हैं, क्योंकि विशेष बनने के लिए सबसे पहले इंसान सामान्य होता है। तो यहाँ पर अभी हम देख रहे हैं हेडिंग सामान्य लोगों की विपरीत परिस्थितियों में स्थिति। तो यहाँ आपको मिलता है आप में से कुछ लोगों ने राज के समान कभी न कभी अनुभव किया होगा। क्या आपने किया है? बिल्कुल किया होगा। परीक्षा की चुनौती सभी विद्यार्थियों के लिए एक समान होती है, ठीक है, चाहे विद्यार्थी बहुत इंटेलिजेंट हो या वीक हो, ठीक है, लेकिन परीक्षा की जो चुनौती होती है स्टूडेंट्स वो सभी के लिए समान होती है, थोड़ा सा हल्का सा चेंज होता है। संभवतः आप सभी से ही आप से भी सॉरी से ही अपनी जीवन वृत्ति के संबंध में विचार कर रहे हो, ठीक है, राइट। यदि वह अपनी आपकी अपनी पसंद की न हो तो क्या होगा, राइट। कह रहे हैं कि यदि वह यदि वह आपकी अपनी पसंद की न हो तो क्या होगा, क्या आप हार मान लेंगे? कहने का मतलब कहने का मतलब यह है स्टूडेंट्स कि संभवतः आप अभी से ही अपने जीवन वृत्ति के संबंध में कुछ न कुछ सोच रहे होंगे कि जीवन में किस प्रकार से आपको आगे जाना है या क्या करना है। यदि वह आपकी अपनी पसंद की न हो तो क्या होगा, निश्चित रूप से क्या होगा आप बताइए। उस दौर में, उस कंडीशन में क्या होगा जब चीजें आपके अकॉर्डिंग नहीं हो पाती? क्या आप हार मान लेंगे? क्या आप हार मान के बैठ जाएंगे और आप बिल्कुल जो है आगे प्रयास करना बंद कर देंगे? जीवन के हर मोड़ पर चुनौतियां होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात यहां से बताने का प्रयास करने वाले हैं, जीवन के हर मोड़ पर चुनौतियां होती हैं। बिल्कुल ध्यान रखना है स्टूडेंट्स, जब जब से बच्चा पैदा होता है, जब से हम इस अर्थ, इस ग्रह पे जब से आते हैं, आपको, हमको, सबको जीवन के अलग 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 चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। ठीक है, आप सोचो जब आपने पहली बार क ख ग सीखा होगा, या जब पहली बार आपने ए बी सी डी सीखा होगा, या जब पहली बार आपने खड़ा होने का प्रयास किया होगा, राइट। तो मतलब ऐसा नहीं कि चुनौतियां कभी आपके सामने आई नहीं है, चुनौतियां सदा से ही आई हैं और सदा आपने उस पर विजय हासिल की है, सदा आपने उसको पीछे किया है और सदा आप डटे रहे हैं। तो आप बिल्कुल मत सोचिए कि चुनौती आज है और कल नहीं रहेगी, चुनौती हमेशा रहेगी। अब यहां पर आगे, आगे ये बता रहे हैं कि उस बालक के बारे में सोचिए जिसके माता-पिता की मृत्यु बहुत कम उम्र में हो गई हो। निश्चित रूप से ऐसी बातें भी आपने सुनी होगी, हो सकता है देखी भी हो। कुछ ऐसे लोग होते हैं, कुछ ऐसे बालक, ऐसे बच्चे होते हैं जिनके माता-पिता की मृत्यु जो है बहुत ही कम उम्र में हो जाती है और उसका पालन पोषण करने वाला कोई न होता है, या होता भी है तो बड़ी दया दृष्टि उस पर होती है और बहुत तरह से उसको और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वह यु, वह युवती जिसके पति की मृत्यु किसी कार घटना में हो गई हो, या वे माता-पिता जो शारीरिक या मानसिक रूप से चुनौतीग्रस्त बच्चे को पाल पोस कर बड़ा करते हैं। ठीक है, ये सभी क्या है? ये सभी जीवन की चुनौतियों के बारे में बता रहे हैं और आपको यहां समझाने का पूरा प्रयास किया जा रहा है कि हमारा जीवन, हमारा जीवन स्टूडेंट्स चुनौतियों से खाली नहीं है। चुनौतियां हर एक मिनट, हर एक सेकंड, हर एक घंटे, हर एक दिन पल दर पल आती रहेंगी। तो इसका मतलब क्या करें हम लोग? इसका मतलब क्या करें? पूरी तरह से ब्लैंक हो जाए जिस तरह से राज ने किया, क्या ऐसा हो जाना चाहिए? ठीक है, फिर आगे आपको और ये समझा रहे हैं कि वे लड़के या लड़कियां जो कॉल सेंटर में लंबी रात व्यतीत करने के बाद दिन में अपनी नींद पूरी करने का प्रयास करते हैं। कॉल सेंटर आप सभी जानते होंगे, बीपीओ जो कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग होता है, जिसके अंदर यंग एज के लोग, यंग एज के स्टूडेंट्स, कई बार कॉलेज के स्टूडेंट्स कॉल सेंटर में कॉलिंग करने जाते हैं। अगर वो इंटरनेशनल होता है तो वहां पर इंग्लिश में कॉलिंग होती है, अलग-अलग शिफ्ट, अलग-अलग कंट्रीज के लिए। ठीक है, क्योंकि ये बीपीओ है, बिजनेस प्रोसेस फ्रॉम आउटसोर्सिंग। और अगर वो इंडियन मतलब अपने डोमेस्टिक कॉल सेंटर है तो उसमें जो है नेशनल कॉलिंग होती है, तो दिन में होती है, लेकिन जो इंटरनेशनल होती है वो मोस्टली नाइट में होती है। तो वही ये समझा रहे हैं कि लड़के लड़कियां जो कॉल सेंटर में लंबी रात व्यतीत करते हैं, क्योंकि उनका पूरा दिनचर्या उनकी अपोजिट होती है, रात में जॉब करते हैं, दिन में सोते हैं। तो सोचो जब हम लोग प्रकृति के विपरीत चलेंगे तो निश्चित रूप से हमारा हिसाब किताब सब कुछ बिगड़ जाएगा। बॉडी का जो एक नीड होता है ना, बॉडी का जो सिस्टम होता है वो गलत तरह से, उल्टी तरह से काम उसको लेना होगा, जो कि शायद वो सूटेबल ना हो पाए। तो वही ये समझा रहे हैं कि सभी कुल मिला के यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए, सभी के साथ जीवन के हर मतलब पहलू में आपको चुनौती मिलेंगी।
फिर आगे कह रहे हैं, कह रहा अपने आसपास दृष्टि डालिए तो आप पाएंगे कि जीवन एक बड़ी चुनौती है। कमाल की बात है स्टूडेंट्स, पूरा जीवन ही चुनौती है सच कहें तो, और मैं भी इस बात को मानता हूं। हम सब इन चुनौतियों से अपने अपने तरीके से निपटते हैं। हम में से कुछ ऐसे करने में सफल होते हैं, किंतु कुछ लोग उन दबावों के साम-, सामने परास्त हो जाते हैं, जैसा कि आपने राज की कहानी में देखा कि राज पूरी तरह से एग्जाम में जो पढ़ा था उसने उस पिछली रात 1 बजे तक और सुबह 6 बजे से उठ करके जो उसने थोड़ा बहुत रिवीजन किया वो सब कुछ भी चला गया, मतलब कुछ भी हाथ नहीं लगा, क्योंकि पूरी तरह से उसने हार मान ली, ठीक है, दब गया उसी दबाव में। फिर कह रहे हैं जीवन की चुनौतियां अनिवार्य रूप से दबाव उत्पन्न करने वाली नहीं है। बहुत ही कमाल की लाइन है, इसे आप पूरी तरह से अपने ब्रेन में सेट कर लो। जीवन की चुनौतियां, आपके जीवन में जितनी भी चुनौतियां हैं, चाहे वो परीक्षा की चुनौती हो, चाहे वो किसी भी प्रकार की चुनौती हो, अभी ऑफकोर्स आप स्टूडेंट्स लाइफ में हो तो आपके लिए एग्जाम ही सब कुछ है, सबसे बड़ी चुनौती है। लेकिन हो सकता है कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जहां फैमिली सपोर्ट नहीं होता, जहां फाइनेंशियल इश्यूज होते हैं, जहां पर बहुत सारी समस्या होती है, उनके लिए तो ये चीज डिटरमाइन कर लो, अपने दिमाग में सेट कर लो कि जीवन की चुनौतियां अनिवार्य रूप से दबाव उत्पन्न करने वाली नहीं होती स्टूडेंट्स। जीवन की चुनौतियां हमें बदलने वाली भी होती हैं, हमें मजबूत करने वाली होती हैं। बहुत कुछ इस पर निर्भर करता है कि उस चुनौती का अवलोकन किस प्रकार किया जाता है। फिर कमाल की लाइन है, कह रहा है अधिकतम इस बात पे निर्भर किया जाता है कि वो जो चुनौती आपके सामने आई है उसका अवलोकन आप कैसे करते हैं, उसको आप कैसे इंटरप्रेट करते हैं, उसको आप कैसे लेते हैं, है कि नहीं। ये चैप्टर कमाल का आपको लग रहा है कि नहीं? अभी मैंने इंट्रोडक्शन भी पढ़ा है और ये पूरा इंट्रोडक्शन मैंने कहीं से और से नहीं लिया है, कंप्लीटली Class 12 की psychology एनसीईआरटी हिंदी मीडियम की बुक से मैंने उठाया है, ठीक है। सो चलते हैं आगे, हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे समझते हैं। नेक्स्ट पॉइंट मैंने आप सबसे आ, बात करना था, मुझे डिस्कस करना था कि इलेवेंथ और फर्स्ट बल्लेबाज, मतलब 11वें नंबर पे जो बल्ले, बल्लेबाज आता है, that's best batsman, 11वें नंबर पे जो आएगा और जो पहले नंबर पे आएगा, उनमें दबाव का अंतर जरा आप सोचिए, अपने दिमाग से सोचिए। अगर आपने कभी क्रिकेट मैच खेली हो और आपका टूर्नामेंट चल रहा हो, ठीक है, एक अच्छा प्राइज रखा हो, ठीक है, और आप ओपनिंग बैट्समैन हैं, आप मतलब, अ, फर्स्ट, अ, नंबर पे जा रहे हैं, है ना, आप क्या कहते हैं, अ, बल्लेबाजी करने, बैटिंग करने, तो क्या उस टाइम आपके दिमाग में स्ट्रेस नहीं होता? ऑफ कोर्स स्ट्रेस होता है स्टूडेंट्स, क्योंकि आपके, आपका ये होता है कि मैं ओपनिंग में जा रहा हूं, ठीक है, मेरा नंबर पहला है, मैं ओपनिंग बल्लेबाज में आता हूं, तो मुझे उस तरह से जिम्मेदारी निभानी है, है ना। तो वहां पर लेकिन आपका जो दबाव का जो तरीका वहां पर होगा ना, जो लेवल होगा वो अलग तरह से होगा, आपका गोल सेट कुछ और होगा, माइंड सेट कुछ और होगा। लेकिन जब मैच का अंत हो रहा हो और इलेवेंथ नंबर का अब जब प्लेयर जाएगा, बैट्समैन जब जाएगा, तो वो किस तरह से खेलेगा, है ना। जो फास्ट बल्लेबाज है वो उसको किस तरह से इलेवेंथ वाला हैंडल करेगा और फास्ट बल्ले, बल्लेबाज कह रहा हूं सॉरी, जो फास्ट बॉलर है इलेवेंथ वाला जो प्लेयर है वो उसको कैसे हैंडल करेगा, जो फर्स्ट आपका बैट्समैन है, बैट्समैन जो ओपनिंग बैट्समैन है वो उसको कैसे हैंडल करेगा। तो दोनों में ही दबाव है, दोनों को ही टेंशन है। टेंशन मतलब इन द सेंस स्ट्रेस, दोनों को ही स्ट्रेस है, लेकिन दोनों का स्ट्रेस का जो अंडरस्टैंडिंग है, पर्सपेक्टिव है स्ट्रेस का, वो चेंज है। तो ये चीज आपको समझनी चाहिए। तो ठीक उसी बात, बात को यहां पर एक्सप्लेन कर रहे हैं। कह रहे हैं क्रिकेट की टीम में ग्यारहवें नंबर का बल्लेबाज एक तेज गेंदबाज गेंद का मुकाबला करते हुए उसकी गेंद का अवलोकन पारी की शुरुआत करने वाले बल्लेबाज से भिन्न तरह से करेगा। बिल्कुल यही बात आपको समझनी है कि इलेवेंथ नंबर पे जो आपका बैट्समैन जाएगा उसका जो अवलोकन होगा, उसकी जो अंडरस्टैंडिंग होगी, उसका जो इंटरप्रिटेशन होगा, उस फर्स्ट नंबर के बल्लेबाज के कंपैरिजन में वो पूरी तरह से भिन्न होगा कि इस तरह की चुनौती की उत्सुकता से प्रतीक्षा करेगा। यह कहावत है कि चुनौती के सामने ही किसी की सर्वोत्तम क्षमता का पता चलता है। इस लाइन को तो बिल्कुल आपने दिमाग में लिख लो, ठीक है, या कहीं आपको जगह मिले वहां लिख लो, अगर दिमाग में न लिख पाओ तो इसे लिख लो कि यह कहावत है और यह कहावत सच है कि चुनौती के सामने, मतलब यह कहावत है कि चुनौती के सामने ही किसी की सर्वोच्चतम क्षमता का पता चलता है। ये सच्चाई है स्टूडेंट्स। इस अध्याय में हम यह देखने का प्रयास करेंगे कैसे कोई जीवन दशा एक चुनौती अथवा दबाव का एक कारण बन जाती है। हम यह भी देखेंगे कि लोग जीवन के विभिन्न चुनौतियों एवं दबावपूर्ण परिस्थितियों के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। तो कुल मिला के आपको बताऊं, हमने अभी इंट्रोडक्शन इस चैप्टर का लिया है जो कि chapter number three class twelve psychology का आपका है, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए। बहुत ही कमाल का चैप्टर है स्टूडेंट्स। इसके पहले हमने जो चैप्टर किया है कवर, वो भी बहुत कमाल का है और सारे चैप्टर आपके कमाल के कमाल हैं। मतलब psychology की अगर मैं बात करूं तो, तो आपको करना क्या है, इसको समझना है। और मेरा यही उद्देश्य है कि आप सबको मनोविज्ञान Class 12 की बहुत अच्छे से मैं समझा सकूं। आप इसको समझिए, अपने जीवन में उतारिए और इस मनोविज्ञान सब्जेक्ट का एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी करिए करिए अपने जीवन में इसको अप्लाई कीजिए, एप्लीकेशन में लीजिए, ठीक है, तब आपको psychology पढ़ने का असली फायदा मिलेगा। ठीक है, तो चलते हैं अपनी अगली हेडिंग को लेते हैं। नेक्स्ट आपकी हेडिंग है दबाव की प्रकृति, प्रकार एवं स्रोत। तो हम इसके अंडर में जानेंगे दबाव क्या है, मतलब स्ट्रेस क्या है। फिर ये कह रहे हैं कि सोमवार की व्यस्त सुबह को जब आप सड़क पार करने के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं तो कुछ देर के लिए आप दबाव का अनुभव कर सकते हैं। बिल्कुल सोचो जरा, जब जब ट्रैफिक भरा रोड है और आप खड़े हैं रोड क्रॉस करने के लिए, लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से गाड़ी आ रही है, राइट से आ रही है, मतलब दोनों दिशाओं से गाड़ी बिल्कुल तेजी से आई जा रही है, तो वहां भी एक चुनौती होती है कि हम कितने कॉशियसली अपने ब्रेन को बड़ा कॉशियस करना पड़ता है, बड़े एकाग्रचित्ता से देखना पड़ता है, है ना, किधर से हम कैसे जल्दी से रोड को क्रॉस कर जाए, because आपको ऑफिस ही पहुंचना है या स्कूल ही पहुंचना है, ठीक है। तो वहां भी चुनौती होती है, ऐसा नहीं कि चुनौती वहां नहीं है, वो भी चुनौती है, ठीक है। लेकिन चूंकि आप खतरे के प्रति सतर्क हैं, सावधान और जागरूक होते हैं, इसलिए आप सड़क सुरक्षित पार कर लेते हैं। किसी चुनौती के सामने होने पर हम अधिक प्रयास करते हैं और चुनौती से निपटने के लिए अपने सारे संसाधनों और अवलंब व्यवस्था की संगठित कर देते हैं। मतलब जो भी हमारे संसाधन है, मतलब उस टाइम हमारी अवेयरनेस, सड़क पार करते टाइम हमारे कौन संसाधन होंगे, हमारी पूरी बुद्धि काम कर रही होगी, अवेयरनेस काम कर रही होगी, ट्रैफिक रूल्स हमें पता होंगे, ठीक है, और उसके बेसिस पे या जेब्रा क्रॉस पे आप खड़े हो, हम हमें उनके उनके बेसिक रूल्स हमें पता होंगे, उसके बेसिस हम अपनी जो चुनौती है उसका हम निपटान करेंगे। कह रहे सभी चुनौतियां, समस्याएं एवं कठिन परिस्थितियां हमें दबाव में डालती हैं, ठीक है, राइट स्टूडेंट्स। अतः यदि दबाव का ठीक से प्रबंधन किया जाए तो वह व्यक्ति की आजीविता आजीविता की संभावना में वृद्धि करता है। मतलब आपको क्या कहूं कि हर एक लाइन इंपॉर्टेंट तो यहां पर मिल रही है आपको, ठीक है। फिर कह रहे हैं कि अतः यदि दबाव का ठीक से प्रबंधन किया जाए, मतलब अगर दबाव को ठीक से मैनेज किया जाए, स्ट्रेस को ठीक से मैनेज किया जाए, तो व्यक्ति मतलब वो पर्सन की जो सर्वाइवल जो पॉसिबिलिटी है, आजीविता की संभावना मतलब सर्वाइवल पॉसिबिलिटी, उसके जीवन जीने की संभावना, उसको जीवन में आगे बढ़ने की संभावना, सफल होने की संभावना वो बढ़ जाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आई I think आप समझ पा रहे हो कि दबाव, यहां दबाव का क्या मतलब होता है, ठीक है। नेक्स्ट फिर आपका पॉइंट आता है दबाव, प्रत्येक दबाव विनाशकारी विनाशकारी नहीं होते, तो दबाव के लाभ भी होते हैं स्टूडेंट्स, ये भी समझिए। दबाव के लाभ भी होते हैं, लेकिन वो किस लेवल से दबाव होना चाहिए वो हमें समझना है, और किस लेवल से दबाव हमें लेना चाहिए वो भी हमें समझना है। कह रहे दबाव विद्युत की भांति है, इलेक्ट्रिसिटी आप जानते हैं, कभी आपको करंट लगा है तो ज्यादा अच्छे से जानते होंगे आप लोग, ठीक है। दबाव विद्युत की भांति है, दबाव ऊर्जा प्रदान करते हैं, मानव भाव प्रबंध प्रबोधन में वृद्धि करते हैं, राइट। भाव प्रबोधन मतलब आपकी भावनात्मक क्षमता में वृद्धि होती है, तर्क वितर्क करते हैं आप, तथा निष्पादन को प्रभावित करते हैं, और जो आपको फाइनलाइ फाइनलाइजेशन करना होता है, जो काम आपको फाइनल करना होता है उसको प्रभावित करते हैं। तथापि यदि विद्युत धारा अत्यंत तीव्र हो तो वह बल्ब की बत्ती को गला सकती है।
ठीक है, समझ पा रहे हैं स्टूडेंट्स? तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का उदाहरण देते हुए अगर विद्युत धारा क्या हो, यदि विद्युत धारा अत्यंत तीव्र हो तो वह बल्ब की बत्ती को गला सकती है। अगर इलेक्ट्रिसिटी का जो पीछे से एम्पियर का फ्लो होता है, वोल्टेज जो 220 वोल्ट्स की होम सप्लाई होती है, अगर वो क्या हो, ज़्यादा हो जाए अचानक और आपका एमसीबी का सपोर्ट ना हो या फ्यूज का सपोर्ट ना हो, तो क्या होगा, सारे अप्लायंसेस जो भी आपके लगे हुए हैं आपके घर में, चाहे वो फैन है, रेफ्रिजरेटर है, that's mean fridge है, या कूलर है, या टीवी है, सब ब्लास्ट मार जाएंगे। क्यों? क्योंकि सबकी अपनी अपनी स्ट्रेंथ होगी, सब अपनी अपनी जो करंट होल्डिंग कैपेसिटी होगी। विद्युत उपकरणों को खराब कर सकती है इत्यादि उच्च दबाव में अप्रतिकारक प्रभाव उत्पन्न कर सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारे खराब निष्पादन का कारण बन सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, मतलब दबाव को दोनों तरह से आप ले सकते हैं। बिल्कुल ऊर्जा की बात है, इलेक्ट्रिसिटी की बात है, अगर दबाव आपने ज्यादा लिया तो सब कुछ ब्लास्ट हो जाएगा। जैसा कि आपने देखा करंट अगर हाई है तो सब कुछ खराब हो गया। ओके, दबाव आपने बैलेंस करके लिया तो बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा, जलेगा, प्रकाश डालेगा, प्रकाश वहां फैल जाएगा। इसके विपरीत विद्युत कम दबाव के कारण व्यक्ति उदासीन तथा निम्न स्तर की अभिप्रेरणा का अनुभव कर सकता है। फिर कह रहे हैं अगर दबाव बिल्कुल ही कम है, मतलब दबाव है ही नहीं, एक बच्चे को, बच्चे का एग्जाम है, उसको फर्क ही नहीं, उसको बिल्कुल स्ट्रेस है ही नहीं है, टेंशन ही उसको नहीं है। ठीक है, जैसे मान लेते कल आपका एग्जाम है या दस दिन बाद आपका एग्जाम है, आपको केयरलेसनेस आपके अंदर है, बिल्कुल आपको स्ट्रेस नहीं है, तो उस, उस केस में क्या होने वाला बताओ, आप खुद समझ सकते हो उस केस में क्या होगा। ठीक है, जिसके कारण वह कम दक्ष, दक्षता पूर्वक और धीमी गति से कार्य निष्पादन कर पाता है, है ना। आपने इस चीज को भी कभी ऑब्जर्व किया होगा आ, कि अगर पीछे से इलेक्ट्रिसिटी या जो पावर सप्लाई अगर कम है तो बल्ब का जो ग्लो है ना वो स्लो हो जाता है। खासकर ऐसा गांव में होता है, सिटी में तो अक्सर पावर सप्लाई तो अच्छी अच्छी ही मिलती है, आ, लेकिन आपने सेल्स वगैरह में देखा होगा, बैटरी वगैरह में देखा होगा, बैटरी के थ्रू अगर आप कोई पर्टिकुलर पर्पस अगर आप ले रहे हो तो वहां पर जैसे उसकी स्ट्रेंथ, जैसे उसकी पावर कम हो जाती है तो बल्ब का या जो भी अप्लायंसेस, जो भी सर्टन टूल्स आप चला रहे हो, उसकी एबिलिटी, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक दबाव खराब या विनाशकारी नहीं होता, इसलिए स्टूडेंट्स हर एक दबाव विनाशकारी नहीं होता, इसे समझ लीजिए आप। ठीक है, सो I hope समझ पा रहे होंगे आप लोग कि दबाव आपके जीवन में इंपॉर्टेंट भी है, बहुत जरूरी भी है। अगला आपका पॉइंट आता है नेक्स्ट, बहुत इंपॉर्टेंट, यूस्ट्रेस। इसे हम यूस्ट्रेस हिंदी इंग्लिश दोनों में ही कहेंगे। एक बहुत कमाल का ये भी एक आ, मतलब बेसिकली क्या कहते हैं वर्ड है। और यूस्ट्रेस बेसिकली क्या होता है मैं आपको बता दूं, इसका देखो मैंने इंग्लिश यहाँ में लिख रखा है, a healthful stimulating kind of level of stress. Healthful मतलब जो स्वास्थ्यवर्धक है, जो आपके सेहत के लिए, जो बढ़िया आपके लिए है। स्टिमुलेटिंग काइंड ऑफ स्ट्रेस मतलब ये आपको आपके अंदर स्टिमुलेशन करता है, ठीक है, उद्दीपन करता है। आपका स्ट्रेस जो लेवल है, जो दबाव का लेवल है, अगर एक लिमिट लिमिट में है, वो बहुत ज्यादा उच्च नहीं है, बहुत ज्यादा निम्न नहीं है, एक एवरेज में है, तो वो आपके लिए सेहतवर्धक होगा।
स्वास्थ्यवर्धक होगा। स्वास्थ्यवर्धक कहने का मतलब आपकी बॉडी नहीं बन जाएगी, स्वास्थ्यवर्धक कहने का मतलब आप जीवन के हर एक पहलुओं से निबट पाएंगे, डटे रह पाएंगे, आगे बढ़ पाएंगे। ठीक है, दबाव के उस स्तर, दबाव के उस स्तर जो आपके लिए लाभकर है तथा चोटी के निष्पादन, चोटी मतलब जो भी आपका गोल है, निष्पादन स्तर की उपलब्धि एवं छोटे संकटों के प्रबंधन के लिए व्यक्ति के सर्वोत्तम गुणों में से एक है। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ पा रहे ना? कह रहे हैं दबाव के उस स्तर जो आपके लिए लाभकर है और चोटी के निष्पादन मतलब जो भी आपका पैरामाउंट है, जो शिखर है आपका, जो आपकी गोल है, लक्ष्य जो आपका है, उसके निष्पादन स्तर की उपलब्धि एवं छोटे संकटों के प्रबंधन के लिए व्यक्ति के सर्वोत्तम गुणों में से एक है को वर्णित करने के लिए यूस्ट्रेस पद का उपयोग किया जाता है। राइट। फिर भी यूस्ट्रेस के व्यथा, डिस्ट्रेस में परिवर्तित हो जाना, हो जाने की सॉरी संभावना रहती है। तो यहाँ पर फिर देखो मजेदार बात बता रहे हैं, मैं इसको अभी आपको कंपैरेटिव आपको स्टडी बताता हूँ कॉन्फिडेंस एंड ओवर कॉन्फिडेंस को लेकर के। ये यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स कि जो ई स्ट्रेस आपका होता है, ठीक है, ये कब कब आपका व्यथा में कन्वर्ट हो जाए इसे भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, क्योंकि ई स्ट्रेस दबाव अगर थोड़ा सा ज्यादा हुआ ना तो वो आपकी समस्या भी बन सकता है, डिस्ट्रेस में आपको डाल देगा। जिस तरह से आपका होता है ना एक ओवर कॉन्फिडेंस, फिर जो होता है कॉन्फिडेंस, तो कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस बहुत स्लाइट गैपिंग है। अगर मैं कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस बात करूं तो एक लाइन यहां मैं ड्रॉ करूं, इस लाइन पे बिल्कुल यहां पर आपका कॉन्फिडेंस है, इसके ऊपर जाते ही आपका ये ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है। मतलब ठीक उसी तरह से ये स्ट्रेस भी है। ठीक है, जिस तरह से आपके जीवन में कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी है, है ना, आत्म जैसे होता नहीं कि आ, स्वाभिमान जिसे कहते हैं ना, कॉन्फिडेंस, बिलीफ, सेल्फ बिलीफ, आपका स्वयं पे विश्वास, वो होना बहुत जरूरी है। लेकिन अगर ज्यादा होने लगा तो नुकसानदायक है, कम है तो वो भी नुकसानदायक है, है ना। लो कॉन्फिडेंस नुकसानदायक, ओवर कॉन्फिडेंस नुकसानदायक, confidence that is very important. ठीक है, तो ये चीज आपको समझनी है। उसी तरह से स्ट्रेस भी है, अगर वो ज्यादा होता है तो व्यथा में कन्वर्ट हो जाएगा, में परिवर्तित हो जाने की संभावना रहती है। दबाव की यह अवरोक्त या पिछली अभिव्यक्ति ही हमारे शरीर के जीर्ण होने का कारण होती है। अतः दबाव का वर्णन किसी जीव द्वारा उद्दीप्त या उद्दीपक घटना के प्रति की जाने वाली अनुक्रियाओं के प्रतिरूप के रूप में किया जा सकता है। राइट स्टूडेंट्स, कह रहे हैं दबाव जो है, दबाव का वर्णन जो है किसी जीव मतलब कोई भी जीव है के द्वारा उद्दीप घटना के प्रति किया जाना वाला अनुक्रिया, मतलब जो आपके अंदर कोई उद्दीपन हुआ है, जो आपके अंदर स्टिमुलेशन हुआ है, उसके प्रति कैसे आप अनुक्रिया करते हैं, उसके प्रतिरूप में किस तरह से आप उसको बाउंस बैक करते हैं, वो चीज बेसिकली आपको समझाता है। जो आपकी साम्यावस्था में व्यवधान उत्पन्न करता है और उसके, उसके सामने करने की क्षमता, राइट, उसके सामने करने की क्षमता से कहीं अधिक होता है, राइट। तो यहां पर कहने का मतलब जो आप एक नॉर्मल स्टेट में होते हैं उसके अंदर वो चेंजेस ले आता है और उसके अंदर किस तरह से उसको सामना करने की जो क्षमता है उसमें बेसिकली कहीं अधिकता उसके अंदर होती है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आज की क्लास में बेसिकली आपने ये समझा है कि बेसिकली दबाव को किस तरह से हम मैनेज कर सकते हैं और दबाव क्यों हमारे लिए ज़रूरी है, दबाव हमारे जीवन में बेसिकली किस तरह से हमारे गोल को, हमारे उद्देश्यों को किस तरह से अचीव करने में हेल्प करता है। ठीक है, सो आज की क्लास यहीं तक। आप सबका बहुत ज़्यादा बेसिकली क्या कहते हैं सहयोग आ, मैं आ, यही चाहूँगा आप सबसे आखिरी में, और बहुत ज़्यादा थैंकफुल मैं रहूँगा। बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा था कि स्टूडेंट्स प्लीज़ देखो, मेरा एफर्ट आप सबके लिए है, मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, बस मैं ये चाह रहा हूँ कि मेरी वीडियोज़ आप मैक्सिमम शेयर करो। मैक्सिमम शेयर इसलिए और स्टूडेंट्स, उन स्टूडेंट्स तक जिसको मतलब एजुकेशन नहीं मिल पा रही अच्छी, मैं चाहता हूँ कि अधिकतम शेयर किया जाए। आपके फ्रेंड सर्कल में जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनमें शेयर करें, ताकि अधिकतम लोग एक क्वालिटी एजुकेशन या मेरा जो 100% एफर्ट है कम से कम उन तक पहुंचे। मेरी जो एनर्जी है उसको मैं रिकॉर्ड करके जो आप सब तक पहुंचा रहा हूं ताकि उन सबको मिले। और मैं एक रिवोल्यूशन चाहता हूं, एजुकेशनल रिवोल्यूशन, पूरी तरह से क्रांति ले आना चाहता हूं। कम से कम जो भी सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूं मैं ये चाहता हूं कि उसकी 100% शेयरिंग करूं मैं आप सबके साथ में। ठीक है, तो मेरा एफर्ट आप सबके लिए स्टूडेंट्स, मैं psychology Class 12 की हिंदी मीडियम बेसिकली अभी टारगेट कर रहा हूँ, तो उसको मैं कवर करूंगा। मैं इंग्लिश मीडियम की psychology भी पढ़ाता हूँ, इसके अलावा मैं मैथ्स भी पढ़ाता हूँ, फिजिक्स भी पढ़ाता हूँ स्टूडेंट्स, ठीक है, इकोनॉमिक्स भी पढ़ाता हूँ। मतलब कहने का मतलब वर्सटाइल टीचर हूँ मैं। टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस मुझे है टीचिंग, मुझे टीचिंग करना बहुत पसंद है और उसके अंदर ये psychology मुझे सब्जेक्ट बहुत पसंद है, बाकी भी पसंद है मुझे, मैथ्स भी बहुत पसंद है, फिजिक्स भी बहुत पसंद है। लेकिन कहने का मतलब मेरा ये है कि जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ो उसे मन से पढ़ोगे ना तो डेफिनेटली आपको हर सब्जेक्ट से कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ ना कुछ न कहकर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, बस आपका मन वहां फोकस होना चाहिए, मन जो है पूरी तरह से वहां रहना चाहिए, लगे रहना चाहिए। ठीक है, सो प्लीज आप सबसे जाते जाते रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम अपने फ्रेंडों में जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करना। शेयर करने का रीज़न मैं ये बता रहा हूँ स्टूडेंट्स की, और मेरा कोई रीज़न नहीं है। रीज़न ये है कि मैं जो मेरा एफर्ट है अधिकतम लोगों तक नहीं पहुंच पाता और उसके लिए मैं आप सबसे ही रिक्वेस्ट कर सकता हूं और कंप्लीट psychology पढ़ाऊंगा, बने रहिएगा हमारे साथ। स्टूडेंट्स आप सबको अपना ध्यान रखना है, अपनी फैमिली का ध्यान रखना है एंड बहुत अच्छे से पढ़ाई करना है। So take care and bye bye.